हेलो दोस्तों कैसे आप लोग आप सभी का स्वाकत है हमारे चैनल सोशल लाइफ में 2 ओक्टोबर 1869 को हमारे देश के फॉड़ार राफ नेशन महात्मा गांधी जी का जनमा था और आज दोस्तों 2 ओक्टोबर 2018 है आज उनकी बर्थ आनिवर्सरी है उनकी एक बहुत ही फेमस लाइन थी कि अगर आपको इंडिया को देखना है तो रूलर इंडिया को देखो लेकिन दोस्तों आज उसका मतलब पूरी तरीके से बदल चुका है इंडिया को अगर आगे ले जाना है तो रूलर इंडिया को देखो अब इसको बदलने के लिए Government of India ने 2 October 2014 को सोच भारत मिशन लाउंच किया आप इसका टार्गेट ये था 5 साल के अंदर यानि 2 October 2021 को जिस दिन हमारे देश के Father of Nation के 150th birth anniversary है उस दिन से पहले इस देश को open dification free बनाना और आज हम इसके बारे में और detail में बात करेंगे देखते हैं कितना progress हुआ है और हमने क्या क्या achieve किया है तो दोस्तो वीडियो ने वाला interesting आप बने रही है हमारे साथ तो चलिए मैयू आहान आप देख रहें सोचल लाइफ वीडियो शूल करते है दोस्तो वैसे इस issue को solve करने के लिए Government of India ने साल 2000 April में scheme launch की team और उसके बाद 2012 में उसी scheme को फिर से restructure करके निर्मल भारत अभियान नाम रख दिया गया था और उस पर काम किया जा रहा था फिर उसको 2014 में बदल दिया गया नहीं सरकार आने के बाद और उसका नाम रख दिया गया में 20,000 से जादा volunteers इस mission में लगे हुए है और रूलर इंडिया में एक लाग से जादा volunteers इस scheme में लगे हुए है और इस पर काम कर रहे हैं इस target को achieve करने के लिए plan ये बनाया गया है कि अगर 30 meters के अंदर savage system है और वहाँ के आजपास के लोगों के पास toilets नहीं है जो भी waste होगा उसको सिवेज लाइन से लिंक कर दिया जाएगा अगर ऐसा नहीं है तब officials को on-site treatment system का इस्तेमाल करना पड़ेगा और उसके लिए twin pits या septic tanks ऐसे चीजों का इस्तेमाल किया जाएगा और जहां पर भी toilet कंसर्ट किया जाएगे वहाँ पर water supply कंपल सरी होनी चाहिए दोस्तों ये किसी बड़े mega project या mega scheme से कम नहीं है क्योंकि इतने कड़ों लोग इसमें involved है इतना जादा land area को cover कर रहा है और सरकार उस पे बहुत तेजी से काम कर रही है और इस पर जो खर्चा रहा है वो भी बहुत ही जादा है 30 billion dollars इस project को लग रहा है जिसमें से 60% central government देगी और 40% state government और उनके जो local bodies होंगे वो देंगे इसके अलावा दोस्तों एक और सवाल उड़ता है कि अगर toilet complete होने के बाद क्या वहाँ के लोग toilet इसे इसमाल कर रहे है तो और इंडिया के 5 states open defication free थे और जितने भी toilets concert किये गे थे उस पर 90% population toilet इस्तेमाल कर रहे है यानि दोस्तों लोग toilet इस्तेमाल करना चाहते है और कर रहे है और availability ना होने के कारण open defication किया जा रहा था इससे दोस्तों कहीं environmental issues होने के साथ health issues भी होते है और recent WHO की report के मताबिक इंड diarrhea, cholera, protein, energy, malnutrition ऐसे बड़े-बड़े issues के कारण और इस report में बताया गया है कि 2020 अगर स्वाच भारत मिशन पूरी टरीके से अच्छाए से implement किया गया वो 3,00,000,000 deaths avoid की जा सकती है तो दोस्तों अब देखते हैं कि इसका progress कितना हुआ है और यह क्या 2021 October तक पूरी तरीके से complete हो पूरी डिकलेर कर दिये गया है और दोस्तों यह बहुत ही remarkable achievement है इतना ही नहीं इंडिया के states BR और इसा इसमें बहुत ही पीछे है इसी कारण total percentage में बहुत अत्यक गिरावत आ रही है लेकिन दोस्तों उसी states पर भी तेजी से काम किया जा रहा है और सरकार 2019 स्मार्ट से पहले इसको complete करना चाहती है दोस्तों यह declaration होने के बाद verification भी की जाती है इंडिया में दोस्तों 2.58 lakhs ग्राम पंचायत है और उसमें से 2.27 lakhs ग्राम पंचायत को open defication free declare कर दिया गया है और जब हम verified open defication free status देखते हैं तो करीब 1,70,000 ग्राम पंचायतों को open defication free declare कर दिया गया है बा 5,000,000 विलेज़स को open defication free declare कर दिया गया है और जो नंबर verified open defication free है और वो नंबर है 3.74 lakhs बाखी के विलेज़स या तो reject हो चुके है या फिर under processing है और जिस speed से काम किया जा रहा है 2008 दिसंबर तक 100% का target अचीब किया जा सकता है और 2021 मार्स तक पूरी तरीके से verification भी इसकी हो सक है कि सरकार कितना effectively इस चीज़ को पूरी तरीके से implement करती है वैसे तो दोस्तो हम खुश है कि इस पर अच्छा काम किया जा रहा है लेकिन हमारे से जादा कोई और खुश है और वो है Pakistanis क्योंकि दोस्तो जब से हमने channel शुरू किया है Pakistanis ये दो चीज़ के बार में बहुत comment करत है एक तो पाकिस्तान के army के दुसरा इस toilet issues पर देकिन ये वो नहीं देखते कि पाकिस्तान world की 7th worst country है basic sanitation को लेकर और करीब 42% population के पास basic sanitation facility नहीं है और दोस्तों दूसरे links के साथ साथ इस article के भी link description में आप इसके बारे में और अच्छे से पढ़ सकते हो और जिसके खुद के घर शीशे के बने हो वो दूसरों के घर पर फतर नहीं मारते तो यह चीज अच्छे से याद रखनी चाहिए और दोस्तों यहां पे एक और बात बता दू ना हम किसी पपू के supporter है ना किसी फेकू के supporter है ना ही हम Congress के supporter है ना ही BJP के supporter है हम independent channel चलाते हमारा लेकिन आप हमें support कर सकते हो description में link है paypal paytm ppatreon का आप हमें donate कर सकते हो और इस चानेल को support कर सकते हो तो दोस्ता बस इस video में इतना है आप इस टॉपिक के बार में क्या सुस्ते हो और आपको यह video कैसा लगा है नीचे ở comment में हमें जरूर बताएगा अगर चैनेल को subscribe नहीं क्या तो सब्सक्राइब भी कर लीज़े हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू